एशिया कप का चौद्वा संसकरन शुरू होने में महस दो दिन रह गए हैं 15 सितंबर से शुरू हो रहे टॉर्नामेंट के मुकाबले दोबाई और अबुदभू में खेले जाएंगे भारत अपना पहला मैच 18 सितंबर को होंग कोंग के खेलाफ खेलेगा जबकि चिरपरतिद्वन्दी पाकिस्तान से उसका मुकाबला 19 सितंबर को होगा ऐसे में इस खास रिपोर्ट में हम आपको कुछ ऐसे फैक्ट्स के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर भारत और पाकिस्तान का मुकाबला खास हो जाता है आपको बता दें कि पहला एशिया कप टॉर्णमेंट 1984 में आयो जित किया गया UAE में खेले गए इस टॉर्णमेंट में भारत श्रिलंका और पाकिस्तान ने भाग लिया था अब तक 13 बार एशिया कप टॉर्णमेंट हो चुके हैं भारत ने सरवादिक 6 खिताब जीते हैं श्रिलंकाई टीम 5 बार चैंपियन रही जबकि पाकिस्तान 2 बार ये टॉर्णमेंट जीच चुकी है बांगलादेश ने सबसे जादा 5 बार एशिया कप की मेजबानी की है साल 2014 में टॉर्णमेंट 50 ओवर कर रहा पंद्रा में ये निर्ने लिया गया कि हर आयोजनों में इस टॉर्णमेंट का प्रारूप बतलता रहेगा 2016 में पहली बार ये टॉर्णमेंट T20 प्रारूप में खेला गया था जिसमें टिम इंडिया ने फाइनल में मेजबान बांगलादेश को मात दी थी श्रिलंका टॉर्णमेंट के सभी 13 संसकरोण में खेलने वाली एक मात्र टीम है बारत पाकिस्तान और मांगलादेश ने 12 बार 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 इस टॉर्णमेंट में हिस्सा लिया है सनज जैसूरिया 25 मैचों में 1220 रनों के साथ टॉर्णमेंट में सबसे जादा रन बनाने वाले बल्लेबाज है जो एक संसकरोण में सबसे जादा विकेट लेने का रिकॉर्ण है 2012 में विराट कोहली ने पाकिस्तान की खिलाव का 183 रन बनाय थे जो टॉर्णमेंट का सर्वोच व्यक्तिगति स्कोर है वही सरच जैसूरिया ने टॉर्णमेंट में सबसे जादा 6 शा तक जड़े है 2012 में भारत के खिलाव मुहमद हफीज और नासिर अमशेद ने पहले विकेट के लिए 224 रनों की साज़ेदारी की थी जो टॉर्णमेंट में किसी भी विकेट के लिए सबसे जादा रनों की भागेदारी का रिकॉर्ड है 2008 में अजंता मेंडिस ने भारत के खिलाव 13 विकेट लिये थी और जिसमें उनका सर्फशेष 6 विकेट 13 रन देकर था जो एक पारी में सर्फशेष के इंदवाजी का उसद भी है श्रिलंका के लासित मरेंगा ने पारी में सबसे जादा पाच विकेट तीन बार छटके है नेक्स्ट नाइन स्पोट्स डेस से अभिलाश की रिपोर्ट